हेलो फ्रेंड्स, मैं सूरज कुमार और हमारे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। सो दोस्तों, जब भी आप लोग एक न्यू स्मार्टफोन खरीदते हो, उसके बाद वह स्मार्टफोन को इस्तेमाल करने लगते हो, उसके बाद आप लोग को देखिएगा वह स्मार्टफोन कुछ दिनों तक अच्छा चलेगा। उसके बाद आप लोग देखिएगा छः महीना या साल भर के बाद वह स्मार्टफोन धीरे धीरे हैंग होने लगता है या उस स्मार्टफोन का बैटरी बिल्कुल ही नहीं चलने लगता है, बैटरी बैकअप नहीं देने लगता है। आखिर ऐसा क्यों होता है? पुराना होने के बाद फ़ोन का बैटरी क्यों नहीं चलने लगता है? तो चलिए मैं आप लोग का इसका रीज़न बताता हूँ। यहाँ पर आप लोग को कुछ ऐसे गलतियाँ करते हो जिसके कारण आपका फ़ोन का बैटरी नहीं चलने लगता है पुराना होने के बाद। तो वीडियो को देखते रहे एंड तक। अगर चैनल में नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो साइड में बेल आइकन है उसे ऑल पर प्रेस कर लीजिएगा। आगे भी इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने को मिलेगा। तो चलिए मैं वीडियो का स्टार्ट करता हूँ, तो वीडियो पर बने रहिए। सबसे पहली गलती, जब भी आप लोग को किसी का फ़ोन आता है या किसी को कॉल करते हैं तो आप लोग देखिएगा आपका फ़ोन वाइब्रेट होने लगता है, या आप लोग कुछ मैसेज टाइप करते हैं तो आपका फ़ोन वहाँ पर वाइब्रेट होता है। तो बहुत सारे ये लोग अपने फ़ोन में गलती करते हैं, अपने फ़ोन का वाइब्रेट मोड ऑन करते हैं, जिसके कारण आपका फ़ोन का बैटरी बहुत जल्दी ख़त्म होने लगता है। तो आप लोग को कभी भी आपका फ़ोन कॉल आने के समय या कॉल करने के समय वाइब्रेट होता है या मैसेज टाइप करने के समय, तो सिंपली सा इस वाइब्रेट सेटिंग को बंद कर देना है, तब आपका फ़ोन का बैटरी ख़त्म होने से बच सकता है। नेक्स्ट गलती, यह गलती भी बहुत सारे लोग करते हैं। देखिएगा आपके फ़ोन में बहुत सारे नोटिफिकेशन आते होंगे, तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, अपने फ़ोन में बहुत सारा एप्लीकेशन इंस्टॉल करके रखते हैं, जैसे कि वीडियो एडिटिंग के लिए, फोटो एडिटिंग के लिए, सोशल मीडिया के लिए, गेम खेलने के लिए, बहुत सारे और फालतू ऐप एप्लीकेशन अपने फ़ोन में इंस्टॉल रखते हैं, जिसके कारण आपके फ़ोन में जितने भी फालतू एप्लीकेशन रहते हैं वे सारे में नोटिफिकेशन आ जाता है। इसके कारण आपका फ़ोन का बैटरी बहुत जल्दी ख़त्म होने लगता है। अगर आपके फ़ोन में ब्लिंक होने वाला लाइट दिया है तो उससे और ज़्यादा ख़त्म होने लगता है, क्योंकि जब भी आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन या मैसेज कुछ भी आता है तो आपका फ़ोन का जो ब्लिंक लाइट है वह जलने लगता है, जिसके कारण और जल्दी आपका फ़ोन का बैटरी ख़त्म होने लगता है। तो ये गलती आप लोग कभी भी नहीं करना। अगर आपके फ़ोन में फालतू एप्लीकेशन है तो उसे डिलीट कर दीजिए। नेक्स्ट गलती, यह गलती हम सभी लोग अपने फ़ोन में हर दिन करते हैं। जब भी हम लोग अपने फ़ोन में इंटरनेट चलाते हैं तब हम लोग अपने फ़ोन का डाटा ऑन करते हैं, लेकिन यहाँ पर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपने फ़ोन में कुछ भी नहीं करते हैं, लेकिन अपने फ़ोन का डाटा ऑन कर देते हैं या बहुत सारे नोटिफिकेशन पैनल को ऑन कर देते हैं, जैसे कि वाईफाई, हॉटस्पॉट, लोकेशन। तो ये गलती आप लोग को कभी भी नहीं करना है। जब भी आप लोग अपने फ़ोन में कुछ नहीं इस्तेमाल करते हैं तो आप लोग नोटिफिकेशन पैनल को ऑन नहीं रखना है। आप लोग नोटिस करना, कुछ ऐसे फ़ोन है जो सिर्फ डाटा ऑन होने के कारण उस फ़ोन की बैटरी पूरी तरह से ख़त्म हो जाता है। तो ये गलती आप लोग को कभी भी नहीं करना। जब भी आप लोग इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं तभी आप लोग डाटा का इस्तेमाल करें या वाईफाई का इस्तेमाल कर रहे या नहीं करते हैं तो आप सारा नोटिफिकेशन पैनल को बंद रखिए। नेक्स्ट गलती, यह गलती भी हम सभी लोग अपने फ़ोन में हर दिन करते हैं।
जब हम लोग अपने फ़ोन में कुछ भी एप्लीकेशन ओपन करते हैं, जैसे कि INSTAGRAM, FACEBOOK और TWITTER, तो आप लोग देखिएगा आपके साइड में फ़ोन में वह एप्लीकेशन रन होते रहता है, आपके मल्टीटास्किंग के ऑप्शन में वह एप्लीकेशन रह जाता है और वह एप्लीकेशन हम लोग क्लोज नहीं करते हैं। बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशन है जो हम लोग दिन भर में एक बार सिर्फ ओपन करते हैं वह एप्लीकेशन को क्लोज नहीं करते हैं, जिसके कारण हम लोग का फ़ोन का बैटरी बहुत जल्द ख़त्म होने लगता है, क्योंकि वह एप्लीकेशन जो बैकग्राउंड में रन होते रहता है और हम लोग का डाटा ख़त्म होने लगता है। तो ये गलती आप लोग को कभी भी नहीं करना है। आप जिस एप्लीकेशन का दिन भर में इस्तेमाल हमेशा करते हैं उस एप्लीकेशन को क्लोज नहीं करना है। बाकी बात, जिस एप्लीकेशन का इस्तेमाल आप लोग दिन भर में एक बार करते हैं उस एप्लीकेशन को सिर्फ क्लोज कर देना है। नेक्स्ट गलती, किसी किसी फ़ोन में नोटिफिकेशन ब्लिंक लाइट दिया रहता है। जब भी आपके फ़ोन में कॉल आता है या मैसेज आता है या कुछ भी नोटिफिकेशन आता है तो आपके फ़ोन का नोटिफिकेशन लाइट ब्लिंक होने लगता है। तो आप लोग के फ़ोन को बैटरी ख़त्म करने का वह भी एक कारण है। तो आपके फ़ोन में जब भी कुछ भी कॉल आता है या मैसेज आता है या नोटिफिकेशन आता है तो आप उसे तुरंत रीड कर ले या क्लियर कर दे, तब भी आपका फ़ोन का लाइट ब्लिंक होना बंद हो सकता है और आपका फ़ोन का बैटरी बच सकता है। नेक्स्ट गलती, यह गलती भी बहुत सारे लोग करते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपने फ़ोन का ब्राइटनेस हमेशा फुल रखते हैं, चाहे वो घर के अंदर इस्तेमाल कर रहे हो चाहे वो घर के बाहर इस्तेमाल कर रहे हैं, हमेशा यह फुल रखते हैं। तो ये गलती आप लोगों को कभी भी नहीं करना। जब भी आप लोग अपने घर के अंदर फ़ोन इस्तेमाल करते हैं तो ब्राइटनेस हमेशा लो में रखिए, चाहे आप बाहर में इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप लोग ऑटोमेटिक ब्राइटनेस रखिए, जिससे आपका फ़ोन का बैटरी बच सके। नेक्स्ट गलती, यह गलती कुछ लोग करते हैं लाइव वॉलपेपर का। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपने फ़ोन में लाइव वॉलपेपर सेट करके रखते हैं। लाइव वॉलपेपर का मतलब है आपके फ़ोन में जो वॉलपेपर सेट किए हो वह चलते रहता है कुछ इस तरह, या कुछ वीडियो प्ले होने लगता है, या जब भी अपने फ़ोन को अनलॉक करते हैं तो आपका फ़ोन का जो वॉलपेपर है वह हर बार चेंज होने लगता है। तो ये गलती आप लोग को कभी भी नहीं करना है। आप लोग को अपने फ़ोन में लाइव वॉलपेपर सेट नहीं करना है, आप लोग का सिंपल सा एक वॉलपेपर रखना है जिससे आपका फ़ोन का बैटरी ख़त्म नहीं हो। I hope दोस्तों आप लोग को समझ में आ गया होगा कि किन किन गलतियों के कारण आपका फ़ोन का बैटरी बहुत जल्द ख़त्म होने लगता है। वीडियो पसंद आएगा तो एक लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करें और मुझे इंस्टा में फॉलो कर सकते हैं नाम Suraj Mahto 23, या लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।